हलो गाईज, वेलकम बैक तो माई चैनल, UK वीडियोग। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं चमपावत के बारे में संपूर चांगारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे चमपावत जाने का स्थाही समय क्या है चमपावत में आपको कौन-कौन से टूरिस प्लेस देखने को मिलेगे तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो चमपावत उत्राखन राज्य में इस्थित है और समुद्र तल से 1615 मेटर की बचाई परिस्थित है विभिन मंदिरों और सुर्मय प्राक्रूतिक ग्रिश्यों के लिए मश्वूर चमपावत 1997 में एक अलग जिला बना 1631 पर किलोमीटर में फैले इस जिले की सरहत नेपाल, उधमसिंणगर, नैनिताल और अल्मोडा से लगती है तक्यों के अनुसार यह जगा कभी चंदवंच की राज़दानी हुआ करण चमपावत का नामकरण राजा अर्जुन देर की बीती चमपावती के नाम पर हुआ है ऐसी मान्यता है कि भगवान विश्णू का कूर्म अवतार यहीं हुआ था Tourist Places of चमपावत पॉस्ट लोहागार एतिहासिक महत्ववाला शहर लोहागार चंपावत से सर्फ 14 किलोमेटर की दूरी पर है यहां की मंत्र मुख्द कर देने वाली सुन्दर्दा को देखते हुए पीटर बैरन ने इसे दूसरा कश्मीर कहा था हर साल यहां पर बहुत बड़ी संख्या में टूरिस्ट आते हैं और प्राचीन मंदिरों के दर्सित करते हैं साथ ही आप यहां के खादी बाजार से खरीदारी भी कर सकते हैं और पास्त में इस्थित खूबसूरत गल्चारा का प्रहमर्टी कर सकते हैं 2. नागनात मंदिर, एक हतिया का नौला उत्राखन राजी के चपपावजिले से 5 किलोमीटर दूर इस्तित एक प्रसिद बर्यटन स्थल है, पत्थर को तराश कर बनाया गया एक हतिया की नौले की कलाकृती की पौरानी कथा के कारण भी प्रसिद है, ऐसी मान्यता है कि इस पूरी आकरिधी को एक हाथ वाले सिल्पकार ने एक राथ में तराश कर बनाया था 3. माउंट एपट उत्राखन के चमपावजिले में या प्रसिद बर्यटन स्थल लोहगात से लगबग 8 किलोमेटर और चमपावजिले में काली नदी सीमा के पास कुमाउप पहाड़ियों के पूर्वी हिस्थे में इस्थेत है माउंट एपट के स्थाप नाम पीश्वी सतापती में जॉन हैरोल्ड एपट नामक अंग्रेजी व्यवसाई ने की इसे जॉन हैरोल्ड एपट द्वारा स्थापित किया गया इसलिए इसका नाम माउंट एपट रखा गया यह स्थान कुमाउ हिमाले की गोद में बसा हुआ है, जहां से आप हिमाले का सुन्दर नजारा देख सकते हैं. 4. मायवती आश्रम समुद्र तल से 1940 मीटर की उचाई परिस्थित मायवती आश्रम चमपावत से 22 किलो मेटर की दूरी परिस्थित हैं और मायवती आश्रम को अद्वैत आश्रम के नाम से भी जाना जाता है. 1998 में स्वामी विवेकानन ने अल्मोडा की अपनी तीसरी यात्रा के दौरान प्रभुत भारत का प्रकाशन कार्यले को मद्रास से हटा करने मायवती आश्रम में स्थानंत्रित करने का निर्ने लिया. तब से इस मासिक पत्रिगा का प्रकाशन यहीं से हो रहा है. साथ ही अद्वैक आश्रम में एक छोटा सा संडहाले और एक पुस्तकाले भी है. फिफ्थ गुरुद्वारा रीठा साहिब रीठा साहिब गुरुद्वारा जिसे मीठा रीठा साहिब के नाम से भी जाना जाता है. उत्रागन के चमपावत जिले में द्यूरी नामक एक छूटे गाउन में इस्तित है. यह बवित्र इस्थान चमपावत से लगभग 72 किलोमीटर की दूरी पर इस्तित है. इस गुरुद्वारा का निर्मान उनिस्तो साथ में गुरु साहिबान ने करवाया था और यह जूरी गाउं के निकट इस्तित लोग्या और रदिया नदी के संगम पर इस्तित है. यह जगा एक खास तरह के मीठे रिठा फ्वल पेडों के लिए भी काफी प्रसिद है. 6. बाराही मंदिर देवी दुरा चमपावत से 58 किलोमेटर दुर देवी दुरा में इस्तित बाराही मंदिर हिंदू देवी बाराही को समर्पित है. मंदिर के परिशर में एक बड़ा सा पत्थर रखा हुआ है, जिसके बारे में कहा जाता है कि महाभारत के पात्र पांडव इसका प्रयोग एक गेंद के रूप में किया करते थी. लोहा गात से 45 किलोमेटर दुर देवी दुरा में इस्तित बाराही मंदिर हर साल रक्षा बंदर के अफसर पर आयूजित किये जाने वाले बगवाल त्योहार के लिए जाना जाता है. इस त्योहार में दो समों नाचते गाते हुए एक दूसरे पर पत्थर पेंगते हैं. दोनों ही समों के पास बचाओ के लिए लकड़ी का बड़ासा ठाल होता है. सेवन्थ बानसूर का किला बानसूर का किला लोहागाद से लगबख साथ किलोमीटर की दूरी पर कर्ण रायत नामकिस्थान के पास इस्थित है. कर्ण रायत से बानासूर किले तब लगभग देड़ किलोमीटर की दूरी पैदल तै करने के बाद पहुचा जा सकता है एवं यह किला समुद्र तल से 1869 मीटर की उचाई परस्ते बानासूर के किले को बानासूर के किले के नाम से भी जाना जाता है ऐसी मान्यता है इसी इस्थान पर भगवान श्रीकृष्ण के द्वारा बानासूर का वद किया गया था क्योंकि बानासूर ने श्रीकृष्ण के पौत्र का अभरन कर लिया था साथ ही एक मान्यता यह भी है कि इस किले का निर्मान मध्यकाल में किया गया था एट्थ क्रांटेश्वर महादेव मंदिर चमपावत से 6 किलोमेटर दूरिस्तित क्रांटेश्वर महादेव मंदिर समुद्र तल से 6000 मीटर की उचाई पर बना है या तीर्तिस्तल भगवान शिव को समर्पित है जिसे इस्थान्य लोग कांदेव और कूर्व पर नाम से भी सम्बूदित कर नाइन्थ आदित्यमंदिर पहार की चूटियों, फूलों की वादियों और हरे भरे घनी जंगलों से घेरा प्राचीन आदित्यमंदिर रमक गाउं में स्थित यहां भारी संक्या में परियतक सूर्य भगवान की पूझा अर्चना करने के लिए आते हैं ऐसी मान्यता है कि इस मंदिर का निर्मान चंद वंच के राजाओं ने करवाया तूरिस चाहें तो पास में ही इस्थित आदी और भूमिया मंदिर के दर्शन भी कर सकते हैं पालेश्वर मंदिर मंदिरों का समो है जिसका निर्मान चंद वंच ने करवाया था ये मंदिर हिंदू देवी पालेश्वर, रतनेश्वर और चंपावती दुर्गा को समर्दे थे मंदिर के मंदप और छट पर की गई नकाशी इसकी कुपसूर्ती में और बेजावा कर दे 11. पूनागिरी मंदिर पूनागिरी मंदिर समुद्र दल से 3000 मिंद्र की उचाई परिस्तित है मार्च अप्रेल के महिने में इस मंदिर में हिंदू धर्ब का त्योहार चैत्री नवराच मनाया जाता है इस त्योहार भी भारी संख्या में परियतर पूजा अर्चना करने के लिए मंदिर में आते हैं मंदिर के पास ही काली नदी बहती है जिसे सार्दा नदी के नाम से भी जाना जाता है यहां से आप पूर्णा की लिए पाहाडी, काली नदी और टनकपुर का मनुरम द्रिश्य देख सकते हैं ग्वाल देवता को न्याय की देवी में गोरिल और गोल नाम से भी जाना जाता है ग्वारल चोर में देवता को समर्पित एक मंदिर है चोमु मंदिर काली और सर्युनदी के संगम परिस्तित है पंचेश्वर महादेव मंदिर भगवान शिव का एक पवित्र मंदिर है इस मंदिर में लोग भगवान शिव को पशुओं का रक्षक मान कर उनकी पूजा करते हैं और मंदिर में घंती बानने के अलावा दूंगी चड़ाते हैं मकर सक्रांती के अवसर पर यहां हर साल उत्राइनी मेले का आयोजन भी किया जाता है 14. पाताल रुद्रेश्वर गुफा 40 मीटर लंबी और 10 मीटर चौड़ी पाताल रुद्रेश्वर गुफा की खोज 1993 में की गई थी ऐसी मान्यता है कि भगवान शिव ने मुक्ती पाने के लिए यहां तपस्या की थी एक मान्यता यह भी है कि हिंदू देवी दुर्गा ने यहां के एक इस्थान्य निवासी को सपने में दर्शन दिया था और पाताल रुद्रेश्वर गुफा के बारे में बताया 15. पंचेश्वर पंचेश्वर काली और सर्यू ननी के संगम पर बसा है संगम के इस्थान पर डुपकी लगाना इंदू धर्में पवित्र माना जाता 15. पंचेश्वर की सीमा पड़ोसी मुल्क नेपाल सी लगती है टूरिस्ट यहां पर 6000 मेगावाट क्यापसिटी का बहु उदेश्य पान भी देख सकती है 15. इंगला देवी मत्र देव भूमी उत्राकर के चंपावत जिले के लक्षिन में पहाड़ों की चोटी पर खने बाच के जंगलों के बीच में हिंगला देवी मत्र स्थित है यह देवी पीट इस छेतर के सबसे प्राचीन मंदिरों में से एक है इस मंदिर में देवी हिंगला को माभवानी के रूट में फूजा जाता है अगर आप लोहा घाट में शॉपिंग करना चाहते हैं तो इसके लिए खादी बाजा एक अच्छा विकल्ब हो सकता है चंपावत में ट्रैकिंग ट्रैकिंग के लिए भी चंपावत एक आदर्श जगा है यहाँ पर ऐसे कई सारे ट्रैकिंग रूट है जो चंपावत को पंचेश्वर, लोहा घाट, वानासुर, टनककुर, पूर्नागिरी और कंटेश्वर मन्द से जोड़ते हैं चंपावत आप कैसे पहुंश सकते हैं यहां का निकर्तम रेडवे स्टेशन है और आस-पास के कई सारे सहरों से भी आपको चंपावत के लिए बसें आसानी से मिल जाये चंपावत जाने का सबसी अच्छा टाइम चमपावत घूमने के लिए गर्मी और ठन का मौसम आदर्श माना जाता है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस एतना है अगर आपको चमपावत से जूड़ी ये जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें इसके अलावा भी चमपावत में और उनकारी के लिए हमारे चैनल यूके वीडियो वॉल्ट को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिए थैंक्स पो वाचिंग इस पेडियो